तो बात यह है कि मेरे दोस्त की बीवी ने छह बच्चों को एक साथ जन्म दे दिया। हाँ, आप सही सुन रहे हैं, छह बच्चे एक ही कमरे में। अब छोटी सी जगह में सारे बच्चों को फिट करने के लिए पति ने छह बेड खरीदे। कमरे में एक बार बेड डालने के बाद पूरा कमरा बेड से भर गया और बच्चे बस सोने के लिए ही वहां जगह पा सके। अब बंक बेड्स पर स्विच करने के बाद बेटे ने नीचे की बंक पर सोने से इनकार कर दिया और बेटी को सीढ़ी चढ़ने में डर लगने लगा। इस पर पत्नी ने सारे छह बच्चों को इकट्ठा किया और सोचा कि क्यों न कमरे को पूरी तरह से बदल दिया जाए। पहले उन्होंने दीवारों के साथ स्क्वायर ट्यूब्स लगाईं ताकि बेड की जगह साफ साफ दिखाई दे। फिर इन ट्यूब्स को छोटे ट्यूब्स से जोड़ दिया ताकि बेड ज्यादा मजबूत हो। नीचे सपोर्ट भी लगाया ताकि बेड नहीं हिले। फिर दोनों साइड पर बड़े गद्दे लगाए। शैतान बेटे को बाहरी साइड पर और अच्छी बेटी को अंदरूनी साइड पर सोने का मौका मिला। दोनों साइड पर कुशन पैडिंग भी लगाई ताकि चोट से बचाव हो और कमरे की खूबसूरती भी बढ़े। सुरक्षा के लिए बेड के चारों ओर रेल्स लगाएं ताकि कोई भी सोते सोते गिर न जाए। अब बेड के बीच में ड्रॉर्स बनाए जो सीढ़ियों की तरह काम करें और साथ ही बच्चों के खिलौने और किताबें भी रखने की जगह दे। नीचे के स्पेस का पूरा इस्तेमाल किया। दो बड़े ड्रॉर्स बनाए बच्चों के कपड़े, अंडरवियर और मोजे रखने के लिए, और मध्य में रोलिंग कपड़े हैंगर लगाए ताकि कपड़े आसानी से व्यवस्थित हो जाए। आखिर में बाहर शटर लगाकर हवा की अच्छी वेंटिलेशन सुनिश्चित की ताकि कमरे में नमी की कोई समस्या न हो। और दीवार पर बड़े बड़े बुकशेल्फ्स लगाए ताकि बच्चों के अध्ययन के सामान को अच्छे से रखा जा सके। कहिए, अब बच्चों की पढ़ाई हो या खेलकूद, सबके लिए जगह है और माता पिता की चिंता भी कम हो गई है। तो अगर आपके पास भी छोटे कमरे में ढेर सारे बच्चे हैं तो यह वीडियो आपके लिए है। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। किसी भी तरह के जुगाड़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आपके लिए और भी मजेदार और उपयोगी वीडियो लाते रहें।